Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सुपर संडे के एक सुपर मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा इंडिया और इंग्लैंड के बीच। काफ़ी बड़ा मैच है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए कि इंडिया का मैच और बड़ा ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता है। लेकिन अब इंडिया एक ऐसी टीम से खेलने वाली है जो बिल्कुल अपने, अगर आपने कोई स्प्रिंग देखी हो, उसको जितना नीचे दबाओगे एक पॉइंट ऐसा आएगा कि वो नीचे तो जाती जाएगी, लेकिन एक पॉइंट पे वो रुक जाएगी और फिर वो ऐसा प्रेशर मारेगी कि आपका हाथ ऊपर, अगर हाथ से कर रहे हो तो हाथ, वरना जिससे भी कर रहे हो ऊपर आएगा ही आएगा। तो कंडीशन इंग्लैंड की ऐसी है, वो अपने एक बॉटम होता है ना प्रेशर का, उस तक पहुंच चुकी है। अब ये सारा प्रेशर ये ढोलने वाले इंडिया के ऊपर। तो अब इंडिया है जो कंटिन्यूसली विन कर रही है और ये लोग जो है वो बहुत गंदे तरीके से हार रहे हैं। टीम इंग्लैंड इतने गंदे तरीके से हार रही है कि इनको भी यकीन नहीं हो रहा होगा कि ये हम ही खेल रहे हैं। और जैसा मैंने आपको बोला कि प्रेशर की कंडीशन इनकी सबसे एंडिंग पे पहुंच चुकी है, तो इस मैच में ये इंडिया को बहुत तगड़ा, बहुत ही गजब लेवल का फाइट बैक देने वाले हैं। तो ये मैच जो होगा ना, काफ़ी खतरनाक लेवल का मैच रहने वाला है और पूरी उम्मीद है थ्रिलर की। थ्रिलर मैच वैसे आ ही चुके हैं अभी ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की अगर मैं बात करता हूँ, सबसे पहले तो मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का ही अभी चल ही रहा है ये मैच, हो गया है वैसे तो, मतलब पूरा मैच फिनिश हो चुका है, रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। तो चलो मैं आपको दिखा देता हूँ, जो मेरी लाइव विनिंग चल रही है वही दिखाता हूँ, ठीक है। और वही वीडियो वाली सारी चीज़ों से। सो गाइस देखिए, ज़्यादा मैंने वैसे कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे नहीं, उम्मीद करता हूँ आपको दिख रहे होंगे, दिख रहे होंगे शायद। देखिए मैंने तीस कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए और सारे हेड टू हेड, क्योंकि मैं बता ही चुका था आपको कि भाई ये काफ़ी रिस्की मैच है। ऑस्ट्रेलिया पाँच रन से जीती, यार नीशम डिजर्व करता था भाई विनिंग, विनिंग तो न्यूजीलैंड डिजर्व करती थी, बट वही बात है भाई, जो जैसा परफॉर्मेंस दिखाएगा वैसी विनिंग। सो, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ से मेरी टीम की, तो आपको पता ही होगा मैंने जो कैप्टनसी दी थी वो रविंद्रा को दी थी और वीसी वार्नर को, और दोनों ने क्या किया ये मुझे बताने की शायद ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इन दोनों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। अब इस मैच में भी लोग क्या करेंगे, लोग बड़ी गलती करने वाले इस मैच में, और वो अगर आप करते हो ना तो आपका हारना कंफर्म है। लोग पता है क्या करेंगे, लोग ऐसी टीम बनाएंगे इस मैच में, ऐसी कैसी ऐसी टीम बनाएंगे जो पूरी सिलेक्शन बेस पे हो, और सिलेक्शन बेस वालों हारने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि ये मैच है ही नहीं। सिलेक्शन बेस वाले तो कंफर्म हारेंगे इस मैच में, गारंटी देता हूँ इस बात की। तो मैं देखिए, ना बेन स्टोक्स है, ना मोइन अली है, ना लिविंगस्टन, ना आदिल राशिद, ना मार्क वुड। और अगर इंग्लैंड बॉलिंग करती है, आप मार्क वुड को नहीं लेते हो जो कि डेथ में आएगा, तो फिर आप तैयार हो जाओ हारने के लिए, कंफर्म है। और ना बेन, ये क्या नाम है, जॉनी बेयरस्टो, जॉनी बेयरस्टो एक ऐसा प्लेयर है जो कभी कभी चलता है, ये तो चल, ये तो मान लेता हूँ मैं, लेकिन जब चलेगा ना इतना बुरा मार के जाएगा कि आपको यकीन नहीं होगा ये वही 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 प्लेयर खेल रहा है। और ना ही जोस बटलर, तो काफ़ी ये रिस्क, ये सिलेक्शन वाले जो बंदे हैं ना वो तो कंफर्म हारेंगे इस मैच में। इस मैच में आपको प्योर लॉजिक के साथ चलना है और ये सिलेक्शन बेस की टीम है। तो अब आपको क्या क्या चेंजेस करने हैं वो हम देखेंगे और क्या क्या अपडेट है भाई टीमों की तरफ से, सारी चीज़ें देखेंगे। लेकिन वीडियो पूरा देखना भाई। और जो अभी आपको लाइव विनिंग दिखाई थी ना, मैं वही टीम से खेलता हूँ भाई। अगर मान लो कि कई बार क्या होता है मेरी टीम में कोई प्लेयर नहीं खेलता है ना, तब मैं चेंज करता हूँ, वरना मेरे चेंजेस बहुत कम होते हैं। तो मैं एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो अभी आप टीम देख रहे हो ये मेरी फाइनल भी नहीं है, ना ही ये, ये मेरी डेमो भी नहीं है। ये तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये लोगों ने टीम बना रखी है, हम तो हमारी अलग टीम बनाएंगे। लेकिन टीम से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो मेरी फाइनल टीम होगी वो जो होगी ना वो टेलीग्राम पे मिलेगी। अब मैंने टेलीग्राम का जो लिंक है ना डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अभी भी देखिए एक मैच चल रहा है जो अभी फिनिश नहीं हुआ है, बांग्लादेश और ये नीदरलैंड का, जो मैं लीग इलेवन पे इन्वेस्टमेंट किया हूँ, ठीक है। अब मैंने ये मुस्ताफिजुर रहमान को लिया था डेथ ओवर्स के कारण। मुस्ताफिजुर को बहुत कम ले रहे थे, क्यों? क्योंकि वो अच्छी फॉर्म में नहीं था, वो विकेट नहीं निकाल रहा है। लेकिन भाई कितनी भी गंदी फॉर्म हो, डेथ में विकेट मिलते ही है। मुस्ताफिजुर को तीन विकेट मिले थे, एक तो वो रिव्यू ले लिया था प्लेयर ने शारिज अहमद ने, इसलिए बच गया, वरना सौ प्लस पॉइंट ऑलरेडी हो चुके, वैसे भी दो तो कंफर्म थे ना। तो अड़सठ पॉइंट बंदे ने दिए। कैसे दिए? पहली बॉलिंग में डेथ ओवर्स में आके। तो क्या यही काम मार्क वुड नहीं कर सकता है कि भाई, जिसको लोगों ने नहीं ले रखा है? मार्क वुड तो और भी अच्छा है, उसकी तो पेस सबसे तगड़ी है, तो क्या मार्क वुड नहीं कर सकता है? तो वो वाला सीन है ना। लेकिन वही है ना, सिलेक्शन बेस तो हारेंगे कंफर्म। तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि मेरी जो फाइनल टीम होगी ना वो आएगी टॉस के अकॉर्डिंग, और पिच रिपोर्ट, बॉलिंग अटैक, ये सारी चीज़ें से मैं शेयर करता ही हूँ। पिच रिपोर्ट भी शेयर की, प्रॉपर बॉलिंग अटैक भी, डेथ ओवर्स भी, ये सब आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और ट्राई करना इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम होगी, क्योंकि बहुत रिस्की मैच है ये। ये ऐसा मैच है जिसमें आप जीतोगे भी वन साइडेड और हारोगे भी वन साइडेड। क्यों हारोगे? क्योंकि मान लो आप मार्क वुड ले रहे हो, मान लो एक बार के लिए इंग्लैंड ने बॉलिंग कर ली, अब मार्क वुड डेथ में आएगा और डेथ में तो भाई विकेट जाते ही जाते हैं, तो आपको भी पता होगा। शमी ने पाँच विकेट लिए थे, दो विकेट तो डेथ में लिए थे भाई, तीन विकेट तो चलो लिए थे बंदे ने, लेकिन दो फ्री के विकेट आए थे, ठीक है। तो वो जो प्रेशर होता है ना प्लेयरों पे आखिरी मोमेंट पर रन बनाने का, वो फिर विकेट फेंक देते हैं, तो उस केस में क्या डेथ में विकेट मिल जाते हैं। अब मान लो मैं बोल दूंगा कि यार लोग तो क्या है गलती करेंगे, मार्क वुड को नहीं लेंगे, इंग्लैंड पहले बॉलिंग करती है आप तो लेना। अब मार्क वुड आता है डेथ में, लेकिन मार्क वुड को अगर मान लो विकेट नहीं मिला तो, तो फिर आप तो बोलोगे कि यार आपने तो ख़राब प्रेडिक्शन दी। नहीं, लॉजिकल वे में देखोगे तो वो बहुत अच्छा कॉल था आपका। अब स्टार्क को कोई ड्रॉप करेगा नहीं करेगा ना, स्टार्क को एक विकेट मिला कल और वो भी डेथ में नहीं मिला ना, तो वो वाला ही सीन है भाई। लॉजिकल वे में चलो, आप most of the time win करोगे। बाकी आप देखते जाए, आप देखो तो सही, तब चीज़ें पता लगेगी। और देखिए इस ये मैच की आप वीडियो देख रहे हो इंडिया और इंग्लैंड की, आपको एक बड़ा पॉइंट बताऊं, इस मैच में आपके लिए मोबाइल का गिव अप है, और वो संडे, भाई संडे के दिन मोबाइल का गिव अवे ना हो ये तो हो भी नहीं सकता है। IKMFAMILY को सबको पता होगा कि मोबाइल का गिव अवे तो आने वाला है, जो हर संडे को होता है। तो मैंने ना आपको एक ऐप का लिंक दिया है जिसका नाम है लीग इलेवन।
अब ठीक है, यहाँ पे तो ये रहा लीग इलेवन लोगो दिख रहा होगा आपको, तो मैंने इसका लिंक क्या है डिस्क्रिप्शन में दिया है, आपको डाउनलोड कर लेना जिन्होंने नहीं किया है। इस ऐप पे एक तो सबसे पहला पॉइंट तो क्या है, अब तो इसको हटा देता हूँ मैं। सबसे पहला पॉइंट तो क्या है, सबसे कम एंट्री फीस है, सबसे कम। ये जितने भी लोग ऐपों ने एंट्री फीस बढ़ाई भी है ना, तब इसने भी बढ़ाई है लीग इलेवन ने भी, तब भी सबसे कम है। और वो भी बढ़ाने का रीज़न है जीएसटी पे करना। आप लोग बोल रहे थे यार जीएसटी हम पे नहीं करेंगे, ऐप वालों को करना पड़ेगा, ठीक है भाई ऐप वाले कर देंगे, तब भी आप ये देखो कि सबसे कम एंट्री फीस है। और साथ में मोबाइल की गिव अवे हर संडे IKMFAMILY के लिए कंफर्म होता है। भाई कोई देता है क्या फ्री में मोबाइल? लेकिन मैं देता हूँ आप लोग को, ठीक है, क्योंकि आप हो तो हमें भाई। तो मैंने लीग का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, और कमेंट में भी, कमेंट में तो शायद नहीं मिलेगा लेकिन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डाउनलोड कर लेना। अब ये जो मैच होगा ना लाइव, तो सिंपल है ओटी स्टार स्टार स्पोर्ट्स पे, ये लखनऊ के अंदर मैच होगा। अब लखनऊ के अंदर क्या होता है मैं आपको आगे बताता हूँ, ठीक है, वेन्यू की सारी चीज़ें बताऊंगा। देखिए हार्दिक पांड्या आपको पता ही होगा कि वो बाहर है, वो तो ड्रीम इलेवन भी बता देगा आपको कि वो अनअवेलेबल है। तो ये पहली न्यूज़ है इंग्लैंड की तरफ से, तो ये इंडिया की तरफ से। अब इंग्लैंड आपको पता है कि भाई विन नहीं कर पा रही है, चाहे बैटिंग करा लो चाहे बॉलिंग करा लो, जीत ही नहीं पा रही है। तो ये क्या है ना, अनएक्सपेक्टेड चेंज कर सकते हैं इस मैच में। इस मैच में ये ऐसे ऐसे चेंजेस कर सकती है जो आपको यकीन नहीं होगा कि यार इंग्लैंड गई किस टीम के साथ है, और वो भी इंडिया के अगेंस्ट मैच है, तो मेरा अकॉर्डिंग चेंजेस तो होने चाहिए। तो इंग्लैंड चेंजेस तो करेगी, लेकिन ऐसी अभी तक कोई न्यूज नहीं है, कोई इंजर्ड हो, कोई बाहर हो गया हो, ऐसा कोई अपडेट नहीं है। बस प्रेशर है, टीम जीत नहीं पा रही, उस केस में ये लोग चेंजेस करने चाहिए। टेलीग्राम का मैं बता ही चुका हूँ कि फाइनल टीम जो होगी अभी जो आप विनिंग देख रहे थे वो कैसी है। हालांकि वो टीम टेलीग्राम पे नहीं आई थी, मैं पहले बता दूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने बोल दिया था भाई रिस्की मैच है, इन्वेस्ट कम। मैंने खुद ने यार हेड टू हेड ज्वाइन किए थे सारे, तो टीम का तो क्या ही बोलूँ। हाँ, लेकिन इस मैच की टीम आएगी और इस मैच में इन्वेस्टमेंट कम करना, ये मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है। फाइनल टीम टेलीग्राम पे आएगी और मैं ट्राई करूंगा ग्रैंड लीग की भी टीम दूँ आपको, ठीक है। डिस्क्रिप्शन से लिंक से आप लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। अब इस वेन्यू के बारे में बात करते हैं। देखिए सरल भाषा में समझेंगे, बिल्कुल आसान वे में समझेंगे यहाँ पे कि जनरली होता क्या है। देखिए आखिरी मैच था नीदरलैंड का और श्रीलंका का। नीदरलैंड ने दो सौ बासठ रन बनाए थे और श्रीलंका दो सौ तिरसठ पे चेंज कर चुके थे। ये 2000 जो तेईस का वर्ल्ड कप का मैच है ना, केवल एक ही हुआ इस वेन्यू पे। ये पहले के मैचेस है, ऑस्ट्रेलिया श्रीलंका तो अभी तक खेली भी नहीं है वर्ल्ड कप में, ठीक है। तो ये नीदरलैंड का मैच था श्रीलंका से और श्रीलंका जीती थी बहुत अच्छे तरीके से। आप देखोगे केवल तीन, ये दो सौ तिरसठ रन पांच विकेट गए जरूर थे, लेकिन वो भी पता है विकेट फेंक दिया था। मेंडिस जैसे प्लेयर विकेट मतलब आउट हो गया था वो, परेरा जैसे। तो आप ये मान के चलिए कि यहाँ पे ये, और हाँ ये भी ध्यान रखना, अगर आपने आखिरी मैच देखा हो ना, तो आखिरी मैच में जो लोगान वैन बीक और ये साइब्रेंड नाम से एक प्लेयर है नीदरलैंड का, ठीक है, ऑलराउंडर प्लेयर। भाई अच्छ-, ये एक अच्छी बैटिंग विकेट है, मैं आपको पहले ये क्लियर कर दूं। ये एक ऐसा विकेट है जहां आप बैटिंग की उम्मीद लगा सकते हो। हालांकि आखिरी मैच में नीदरलैंड क्योंकि उतनी स्ट्रॉन्ग टीम है नहीं, आपको पता ही होगा, तो और टॉप ऑर्डर तो बिल्कुल ही फ्लॉप है, टॉप ऑर्डर तो बिल्कुल गंदा फ्लॉप है उनका, तो वो तो फ्लॉप हो गए थे। बाकी फिर जो मिडल ऑर्डर में बैट्समैन आए उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। तो आप ये मान के चलिए कि एक बैटिंग विकेट के हिसाब से आप टीम बनाना, बैटिंग विकेट के हिसाब से। बाकी फाइनल पिच रिपोर्ट क्या आती है मैं आपको इन्फॉर्म कर ही दूंगा। और मेरे अकॉर्डिंग जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करनी चाहिए, क्योंकि चेज अगर बैटिंग विकेट है तो फिर चेज ही तो करेगी भाई, इसमें भी कोई डाउट तो होना ही नहीं चाहिए। बैटिंग विकेट होगी तो भाई टीम चेज ही करेगी, कहीं भी देख लेना बैटिंग विकेट पे बॉलिंग ही करेगी टीम, बैटिंग नहीं करेगी। उसके अलावा बैलेंस में, बैलेंस में थोड़ा बैटिंग एक्सपेक्ट करना, 290 से 310 का एवरेज स्कोर है, बारिश के कोई चांस है नहीं। आखिरी मैच में 14 विकेट गए, पेसर्स ने 9 और स्पिनर्स ने 5 विकेट निकाले। अभी हम बात करते हैं गाइस टोटल स्कोरिंग, अ, मतलब ये जो विकेट्स लेते हैं प्लेयर्स बॉलिंग अटैक में उनकी, तो 58% पेसर्स विकेट निकालते हैं और 42% स्पिन बॉलर्स, मतलब बराबर ही मान लो, स्पिनर्स भी गेम में आते हैं लेकिन पेसर्स स्पिनर्स से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो उसके अलावा यहाँ हम बात करते हैं री-, रिसेंट तो मैं बता ही चुका हूँ आपको कि 2023 वर्ल्ड कप का एक ही मैच हुआ है जो नीदरलैंड और श्रीलंका का था। टोटल यहाँ पे 7 मैच हुए हैं, 3 बैटिंग फर्स्ट जीती है और 4 बॉलिंग फर्स्ट। और स्कोरिंग पैटर्न की बात आती है, 300 प्लस एक बार हुआ है, 250 से 299 के बीच एक बार, 200 से दो सौ उनचास के बीच 3 बार और 200 से नीचे 2 बार। अब देखिए, क्योंकि यार अगर टीम कमजोर होती तो मैं बता देता कि यार 200 से नीचे भी बन सकता है, 250 तक भी, लेकिन इंडिया और इंग्लैंड का मैच है और दोनों कितनी खतरनाक टीम है ये तो मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है। तो गाइस देखिए, मेरे अकॉर्डिंग मान के चलिए 300 प्लस होना चाहिए, चाहे इंडिया बैटिंग करे चाहे इंग्लैंड बैटिंग करे। हाँ, ये कोलेप्स वगैरह हो गई ना तो फिर यार काम खराब हो जाए, क्योंकि टीम जब कोलेप्स होती है ना तो सबसे गंदी टीम का परफॉर्मेंस मेरा आता है। जैसे इंड-, इंग्लैंड का मैच है, श्रीलंका से मान लो, श्रीलंका से थाई ना मान लो क्या, अब इंग्लैंड हारी तो मेरी टीम कभी नहीं जीतेगी, ये कंफर्म है। अगर अनएक्सपेक्टेड मैच हुआ ना तो मेरी टीम का हारना कंफर्म होता है, क्योंकि मेरी टीम प्योर लॉजिक पे होती है और जब अनएक्सपेक्टेड मैच होगा तो लॉजिक कहाँ काम करेगा, तो वो वाला सीन है। मेरे अकॉर्डिंग अनएक्सपेक्टेड होने के चांसेस कम है। इंडियन टीम भाई मस्त वाली, अ, विनिंग कर रही है और यहाँ पे इनकी कंडीशन काफ़ी गंदी है। स्टिल 55-45 का आंकड़ा है, क्योंकि इंग्लैंड अच्छी टीम है यार, हारी जरूर है बट हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं। टोटल मैचेस में इंडिया आगे इंग्लैंड से ओडीआई फॉर्मेट में। सो यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ प्लेइंग इलेवन की, तो गाइस देखिए मे भी एक चेंज हो जाए बट चांसेस काफ़ी कम है। और चेंज क्या कि इंडियन टीम ये अश्विन के साथ जा सकती है, क्योंकि देखिए आपको पता ही होगा जब किसी बॉलर का दिन खराब होना तो फिर उसकी पिटाई होती है। अगर इंडिया 5 बॉलर के साथ जाएगी, किसी का भी दिन खराब रहा तो फिर जो इंग्लैंड वाले वो उसी को अटैक करेंगे, और वैसी बात है भाई। तो यहाँ पे एक बॉलिंग बैकअप के लिए इंडियन टीम अश्विन के साथ जा सकती है सूर्य कुमार यादव की जगह पे। और अगर इंडिया बैटिंग को देखते हुए जाएगी तो फिर सूर्य बेस्ट है, मतलब एक चेंज की पॉसिबिलिटी है जो मैं बता दिया हूँ।
बाकी सेम लाइनअप होनी चाहिए आखिरी मैच की तरह। अगर हम बात करते हैं लेफ्टी राइटी की, तो सब राइटी है, एक ही लेफ्टी और वो है जड्डू। बॉलिंग अटैक की बात आती है, ये बेंच में ये चार प्लेयर है, ठाकुर, हार्दिक, हार्दिक तो खेलेगा नहीं, शार्दुल, ईशान और वहीं पे अश्विन के चांसेस है। बुमराह और सिराज पावर प्ले में भी आएंगे, डेथ में भी आएंगे और डेथ में शमी भी आएगा इनके साथ साथ। अब हम देखते हैं किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट इंग्लैंड, ठीक है। तो गाइस देखिए, शुभमन गिल का पहला मैच होगा इंग्लैंड के अगेंस्ट, बाकी फॉर्म बंदे की काफ़ी अच्छी है और इस वेन्यू पे एक मैच है जिसमें तीन रन है। रोहित शर्मा की इंग्लैंड के अगेंस्ट रिकॉर्ड देखोगे, एक मैच में काफ़ी अच्छा है, बाकी तीन में एक में फ्लॉप भी है, दो में ठीक ठाक है और वेन्यू पे इसमें पहला मैच होगा ओडीआई फॉर्मेट का। उसके अलावा विराट कोहली की बात आती है तो इन्होंने इनकी भी फॉर्म काफ़ी अच्छी है, प्लस में इनका अगेंस्ट रिकॉर्ड देखोगे तो ठीक ठाक है और लास्ट के तीन मैच काफ़ी गंदे हैं। लास्ट के तीन मैच देखोगे बहुत ही बेकार है, लेकिन उससे पिछले वाले दो मैच बहुत अच्छे भी है। देन वेन्यू पे पहला मैच, फिर आएंगे श्रेयस अय्यर। श्रेयस अय्यर एक मैच खेला है ओडीआई फॉर्मेट का, उसमें छः रन है और इस वेन्यू पे पचास रन है। और यहाँ हम बात करते हैं केएल राहुल की। केएल राहुल का रिकॉर्ड देखिए, मोस्ट ऑफ द टाइम सारी टीमों के अगेंस्ट अच्छा होता है और जब भी ये परफॉर्मेंस दिखाता है ना तो ये मैच विनिंग नॉक खेलता है बंदा। यहाँ पे देखोगे एक सौ आठ बासठ और बाकी तीन में फ्लॉप भी है। वेन्यू पे पहला मैच होगा। सूर्य कुमार यादव के दो मैच है, दोनों में ये फ्लॉप रहे हैं ओडीआई में। जड्डू की बात आती है, जड्डू का रिकॉर्ड ठीक ठाक बोलूंगा मैं, क्योंकि ये बंदा देखिए इंपॉर्टेंट वैसे भी बनेगा। आ, उसका सबसे बड़ा रीजन तो कि दस ओवर देगा, दस ओवर में भाई मान के चलिए एक दो विकेट भी निकाल लिया, आपका काम ही कर देगा, प्लस में बैटिंग वेकअप भी देगा। तो जड्डू तो मस्ट नीडेड प्लेयर है टीम के अंदर। उसके अलावा मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी अब अब नहीं हटाना चाहिए भाई इंडिया को। आपको पता ही होगा टीम इंडिया शामी को इग्नोर करके ठाकुर के साथ जा रही थी, ठाकुर ने कुछ किया नहीं बॉलिंग से। मोहम्मद शमी पहले ही मैच में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट जो मैच था पांच विकेट निकाले, ठीक है। तो मेरे हिसाब से शामी खेलेंगे भी और मोहम्मद शमी एक बेहतरीन प्लेयर भी है और अगेंस्ट इंग्लैंड इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। अगर हम काउंट करें तो दस विकेट है लास्ट के पांच मैच में। वेन्यू पे पहला मैच, कुलदीप का एक मैच ऑलरेडी हो चुका है इस वेन्यू पे जिसमें एक विकेट है और अगेंस्ट इंग्लैंड इनका बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस है, बहुत ही गंदा रिकॉर्ड है। तो कुलदीप को लेने वाले ग्रैंड लीग में एक बार ट्राई करना कुछ टीमों में ड्रॉप करके। रिकॉर्ड यही कहता है कि भाई आप रिकॉर्ड क्या आप स्क्रीन पे दे, देख ही सकते हो ना, ये मैच हटा दो एक बार तीन विकेट वाला, बाकी सारे मैचेस में फ्लॉप है। इस मैच में भी एक विकेट है जिसमें भी बहत्तर रन खाया है बंदा। और फिर इंग्लैंड आपको बताइए क्या करने वाले इस मैच में। सिराज और बुमराह है, सिराज दो विकेट निकाला है एक मैच के अंदर और इस वेन्यू पे विकेट ले से। बुमराह की बात आती है, बुमराह का रिकॉर्ड हमेशा बेस्ट होता है, हर टीम के अगेंस्ट बुमराह का रिकॉर्ड बेस्ट ही मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर में देखिए सिंपली अगर मैं बोलूँ ना, इंपॉर्टेंट तो सारे ये टीम इंडिया के, but still most important player में शुभमन गिल, विराट कोहली, और केएल राहुल, जड्डू, शमी और बुमराह, ये छह प्लेयर ऐसे हैं जो मस्ट नीडेड है। होने को तो रोहित शर्मा भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कुलदीप भी बहुत इंपॉर्टेंट है, श्रेयस अय्यर भी, लेकिन भाई सबको थोड़ी ना बोलूँगा। अगर मैं सबको बोलूँगा तो फिर आप मेरे में और दूसरे में फ़र्क क्या हुआ? मैं बोल दूंगा कि यार आज तो आप सिराज को ड्रॉप मत करना, सिराज अच्छा करेगा। फिर मैं बोल दूंगा आप रोहित को ड्रॉप मत करना, फिर मैं वही क्लिप आपको डाल दूं, तो वो वाला सीन मेरा नहीं है। जो मैं बोलता हूँ वही उसी हिसाब से मैं टीम भी बनाता हूँ, तो वो वाला मेन चीज़ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं बेंच की। तो बेंच के प्लेयरों में देखिए, अगर मैं स्टेट्स की बात करता हूँ तो अश्विन का रिकॉर्ड ठीक ठाक बोलूँगा मैं, और उसके अलावा ठाकुर का रिकॉर्ड देखोगे, ठाकुर का अच्छा रिकॉर्ड है, और वहीं पे हार्दिक पांड्या तो खेलेंगे नहीं, ईशान किशन का पहला मैच होगा। स्कोर कार्ड की बात आती है, आखिरी मैच में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट भाई विराट कोहली की सेंचुरी रह गई थी, और उसके लेकिन फिर भी मैच विनिंग नॉक थी भाई बंदे की। पाँच विकेट शमी ने, कुलदीप ने दो, और सिराज को एक, जसप्रीत बुमराह को एक और जड्डू विकेटलेस। देखिए यहाँ पे इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि पांच ही बॉलर थे आखिरी मैच में, तो इंग्लैंड अगर किसी भी बॉलर को टारगेट कर लेना तो उसकी उसकी वजह से रन इंडिया को बहुत खाने पड़ेंगे, तो इसलिए बॉलिंग बैकअप के लिए अश्विन खेल सकता है। उसके अलावा सेकंड मैच की बात आती है, ये इनका आपको पता हो तो अगेंस्ट बांग्लादेश मैच था, जिसमें विराट कोहली की सेंचुरी हुई थी और बॉलिंग अटैक में दो विकेट जड्डू, एक कुलदीप, एक ठाकुर, दो सिराज और दो बुमराह। उसके अलावा तीसरे मैच की बात आती है तो ये वाला मैच था इनका अगेंस्ट पाकिस्तान, जिसमें हाईएस्ट स्कोरर रोहित शर्मा और बॉलिंग अटैक में सिवाय ठाकुर के सबको विकेट मिले और दो दो विकेट मिले। अब हम बात करते हैं इंग्लैंड की। इंग्लैंड की बात करने से पहले एक बार ये क्लियर कर देता हूँ कि ट्राई करना इन्वेस्टमेंट कम हो और ट्राई करना हेड टू हेड कॉन्टेस्ट आप लोग खेलो, और ये भी ट्राई करना लीग इलेवन पे खेलो, और लीग इलेवन पे गिव अवे को भी ज्वाइन कर लेना। और एक छोटा सा टारगेट दे रहा हूँ लाइक का, ज़्यादा बड़ा टारगेट है नहीं, सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार लाइक्स का टारगेट, और मुझे उम्मीद है आप लोग जरूर करवा दोगे, ठीक है। तो भाई तीन हज़ार ज़्यादा लाइक नहीं है, आप करवा देना प्लीज़, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। उसके अलावा अब हम बात करते हैं मेन पॉइंट, और वो है इंग्लैंड की टीम। और या ये टीम में अब चेंजेस हो भी सकते हैं, नहीं भी हो, क्योंकि देखिए अगर मैं बात करता हूँ होने की तो इसलिए हो सकती है क्योंकि ये टीम बहुत गंदे तरीके से हार रही है, और नहीं होने का इसलिए कहूँगा क्योंकि टीम के अंदर सारे प्लेयर बेस्ट है, एक भी प्लेयर ऐसा नहीं है जो ख़राब प्लेयर हो। और देखिए अब आ, सेम लाइनअप होती है तो ये क्या नाम है, चेंजेस होंगे नहीं, और अगर होंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। Bairstow, Malan open, Root one down, उसके अलावा Ben Stokes, Buttler, Moeen Ali, Livingstone, Woakes, Willey, Wood and Adil Rashid. देखिए अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, एक लेफ्टी, दो लेफ्टी, तीन लेफ्टी और चार लेफ्टी, इसका मतलब है कि अश्विन के चांसेस बन जाते हैं खेलने के। अश्विन हाई से हाई पॉसिबिलिटी रखता है इस मैच में खेलने का, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ से हम बात करते हैं राइटी, तो भाई चार राइटी के अलावा सब राइटी तो हैं। देन यहाँ आप इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करते हैं, क्योंकि इंडियन टीम में आपको पता ही होगा सब राइटी राइटी है, और अगर थोड़ा सा विकेट ये स्लो हुआ तो उस केस में सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे आदिल राशिद, ध्यान रख के चलना। उसके बाद हम बात करते हैं बेंच की, तो ये बेंच के प्लेयर है और ये एक चीज़ ध्यान रखना, ये ऑफ ब्रेक बॉलर है मोइन अली, ठीक है, जो मैंने लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स लिखा हुआ है। और, और एक ये भी लिविंगस्टन जो है ना, ये भी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि इंडियन टीम में सब राइट ही है, तो ये आपके लिए वही सेम आदिल राशिद वाला काम करेंगे। हाँ, मैं कह सकता हूँ कि भाई लिविंगस्टन आपके लिए ट्रम्प कार्ड है। एक बार फिर मैं कह रहा हूँ कि लिविंगस्टन आपके लिए ट्रम्प कार्ड काम कर, ट्रम्प कार्ड का काम करेगा। उसका रीज़न क्या, क्योंकि सामने सारे राइट ही है और ये लेग ब्रेक है और ये एक ऐसा ऑलराउंडर है जो चाहे आ, सामने लेफ्टी हो तो ऑफ स्पिन खेल बॉल फेंक देगा, और आ, मान लो कि सामने लेफ्टी हो, मतलब उल्टा ले लो कि राइट ही होंगे तो लेग, लेग ब्रेक बन जाएगा और लेफ्टी होंगे तो ऑफ स्पिनर बन जाएगा। तो ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड में आराम से बोल सकता हूँ लिविंगस्टन, ठीक है। और ये प्लेइंग इलेवन है। अब हम बेंच की बात करते हैं, तो ये बेंच के प्लेयर है। पावर प्ले में वॉक्स और विल्ली आएंगे, डेथ में विल्ली तो कंफर्म है, या तो ये वुड तो कंफर्म है, अब या तो वुड आएगा वॉक्स के साथ या विल्ली के साथ। अब हम देखते हैं किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट इंडिया। जॉनी बेयरस्टो है, जॉनी बेयरस्टो का हाल देखिए आपको पता ही होगा, या तो कुछ भी नहीं या बहुत बड़ी इनिंग। तो इनका अगर देखोगे ना तो लास्ट के पांच मैच में चार मैच में बिल्कुल फ्लॉप, मतलब बिल्कुल तो तीन मैच में फ्लॉप बोलूंगा मैं, और लेकिन उससे पिछले वाले एक मतलब जो सबसे पहला मैच था, आख मतलब पांचवा मैच इनका, उसमें इन्होंने 124 रन का स्कोर किया। तो बेयरस्टो बहुत अच्छे प्लेयर है, लेकिन वही बात है ना कि भाई मतलब परफॉर्मेंस बहुत ही गंदा है और फॉर्म भी इनकी अभी वर्ल्ड कप में काफ़ी ख़राब चल रही है। डेविड मलान की बात आती है, दो मैच है इसमें, एक में पचास एक में सोलह। उसके बाद आएंगे जो रूट। जो रूट के रिकॉर्ड इंडिया के अगेंस्ट दो मैच में सही है, तीन मैच में ये फ्लॉप रहे हैं। बेन स्टोक्स की बात आती है, अब बेन स्टोक्स को ड्रॉप करने बहुत सारे लोग ड्रॉप करेंगे इस मैच में, लेकिन भाई बेन स्टोक्स ड्रॉप करने वाले प्लेयरों में से नहीं है। और सबसे पहला देखिए इनका रिकॉर्ड भी अगर ख़राब होता है, जैसे मान लो कि जो रूट का रिकॉर्ड लास्ट के तीन मैच में ख़राब है, तो क्या मैं ड्रॉप कर दूंगा? मैं किसी हालत में ड्रॉप नहीं करूंगा। तो सेम हाल बेन स्टोक्स का, इनका रिकॉर्ड चलो ठीक ठाक तो है, बट स्टिल मैं इनको ड्रॉप नहीं करूंगा, चाहे कितना भी गंदा है प्लेयर क्यों ना हो। जैसे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मैं स्टीव स्मिथ को ड्रॉप नहीं करता हूँ, चाहे वो फ्लॉप क्यों ना हो। मैं ना इंडिया की तरफ से विराट कोहली को ड्रॉप करता हूँ, चाहे वो फ्लॉप क्यों ना हो। तो भाई कुछ प्लेयर होते हैं यार जेन्युइन प्लेयर, उनको ड्रॉप नहीं किया जाता है, चाहे वो विकेट जीरो पर फेंक दे। उसके बाद यहाँ से बाकी प्लेयर में बटलर है, बटलर काफ़ी अच्छा प्लेयर है और इंडियन पिचेस पे इन्होंने काफ़ी मैचेस भी खेले और अगेंस्ट इंडिया इन्होंने काफ़ी ठीक ठाक रिकॉर्ड भी परफॉर्मेंस दिखाया है। और सबसे बड़ा पॉइंट ये कि विकेट कीपिंग करेंगे ये, तो कैचेस स्टंपिंग इनके भी पॉइंट जो आएंगे वो इन्हीं के पास आने वाले हैं। तो बटलर को ड्रॉप तो करना ही मत, चाहे दस परसेंट ही सिलेक्शन क्यों ना हो, बटलर आपके लिए मस्ट नीडेड प्लेयर है। मोइन अली की बात आती है, मोइन अली का रिकॉर्ड अगेंस्ट इंडिया ठीक ठाक मैं बोल सकता हूँ। उसके बाद लिविंगस्टन है, लिविंगस्टन इंपॉर्टेंट इसलिए बनेगा, सब राइट ही है, थोड़ा सा स्लो विकेट हुआ आदिल राशिद के साथ जो रूट इसको लगा देगा और ये पूरे दस ओवर करेगा, और हल्का सा भी स्पिन विकेट हुआ तो ठीक है।
तो इसलिए इसको ट्रंप कार्ड भी बता रहा हूँ। उसके बाद वोक्स और विल्ली है। वोक्स का रिकॉर्ड अगेंस्ट इंडिया काफ़ी बेहतरीन है और विल्ली की बात आती है तो विल्ली का रिकॉर्ड ठीक ठाक है। तो वोक्स आपके लिए एक सेकंड ट्रंप कार्ड बन सकता है जो काफ़ी कम लोगों का ध्यान है वोक्स के ऊपर। मार्क वुड और आदिल राशिद की बात आती है, आदिल राशिद का भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है और मार्क वुड की बात आती है, मार्क वुड बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा। जैसे मुस्ताफिजुर ने काम किया था ना बांग्लादेश वाले मैच में, वैसे ये काम करेगा, लेकिन इसकी टीम की पहली बॉलिंग आनी चाहिए, क्योंकि पहली बॉलिंग आएगी डेथ में आएगा और डेथ में आएगा तो विकेट ले जाएगा। अब यहाँ से आप देखोगे तो बेंच में देखिए सेम करण है जो मैं भी खेल ले, क्योंकि इंडिया के अगेंस्ट इस बंदे ने आखिरी मैच में 95 की नहीं खेली थी। हैरी ब्रूक है जो अगेंस्ट इंडिया ओडीआई का पहला मैच खेलेगा, गस एटकिंसन भी पहला मैच खेलेगा। रीस टॉपली है, रीस टॉपली तो शायद इंजर्ड है तो मैं भी ये ना खेले, और अगर कोई मान लो इंजरी सही हो जाती है तो ये खेल भी सकते हैं। अगेंस्ट इंडिया इन्होंने एक मैच में छः विकेट भी लिए थे और इसी मैच की वजह से ये भाई बहुत मतलब ऊपर भी आए थे, क्योंकि टॉपली आपको पता है एक अपनी हाइट का बहुत शानदार फ़ायदा लेता है। जैसे मार्को जेंसन है, काइले जेमिनसन है, वैसे रीस टॉपली है, हाइट का इनको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है और फिर उस केस में इनको विकेट्स में मिलते हैं। तो अगेंस्ट इंडिया इन्होंने आखिरी के पाँच मैच में देखोगे नौ बारह बारह विकेट लिए, पाँच मैच में बारह विकेट अगेंस्ट इंडिया। तो टॉपली बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है, याद रखना टॉपली अगर खेलता है तो मस्ट नीडेड प्लेयर है। बाकी इंग्लैंड का मैच, इंग्लैंड के मैच की तो देखने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता ही होगा भाई बहुत गंदे तरीके से लोग हार के आ रहे हैं। तो गाइस देखिए आखिरी मैच में हाईएस्ट स्कोरर थे बेन स्टोक्स और बॉलिंग अटैक में डेविड विल्ली ने दो विकेट निकाले। इस मैच की बात आती है, इस मैच में हाईएस्ट स्कोरर जो थे वो थे यहाँ पे इनके बॉलर मार्क वुड। भाई बताइए बैट्समैन फ्लॉप और बॉलर आके 43 का स्कोर कर रहा है, तो ये वाली टीम भी मैच हारी थी। इस मैच में टॉपली दो, एटकिंसन दो और आदिल राशिद दो। थर्ड मैच की बात आती है, इस मैच में अगर मैं बैटिंग की बात करता हूँ तो ये वाली टीम भी मैच को हारी थी और ये मैच जो था इसमें हाईएस्ट स्कोरर हैरी ब्रुक्स थे और उसके अलावा तो कुछ खास परफॉर्मेंस था नहीं बैट्समैन का। और बॉलिंग अटैक में देखिए विकेट्स आदिल राशिद ने तीन, मार्क वुड ने दो, लिविंगस्टन ने एक और उसके अलावा रूट ने भी एक लिया था। और ये गाइस ये वही ये जो मैच है ना अफगानिस्तान के अगेंस्ट मैच था ये, और ये ऐसा मैच था जिसके अंदर विकेट बड़ा बहुत स्लो हो गया था। तो सेम हाल है, अगर ज़रा सा भी विकेट स्लो हुआ ना तो इसीलिए जैसे इस मैच में लिविंगस्टन ने दस ओवर किए, सेम काम ये इंडिया के अगेंस्ट कर सकता है, तो ये ध्यान रख के चलना। चलिए अब ये मैच का नॉर्मल डेटा analysis तो हो गया, अब हम बात करते हैं टेलीग्राम की। तो गाइस देखिए फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना जिन्होंने नहीं किया, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी और कमेंट में भी मिल जाएगा, जहां से चाहो वहां से ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन करना ही है ज्वाइन। चलिए अब हम बात करते हैं हमारी टीम की। तो मेरे भाई देखिए मैं बता देता हूँ आपको, मैं जो है ना लीग इलेवन पे खेलूंगा, मैं Dream11 पे ये वाला मैच नहीं खेलूंगा। अगर आप Dream11 पे खेल रहे हो तो फिर आपको मतलब इन्वेस्टमेंट या तो कम करना है, या मैं तो ये सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग खेलो Dream11 पे। स्मॉल लीग के कंपेरिजन में ग्रैंड लीग बहुत बेहतर होगी।
मेरा इन्वेस्टमेंट जो होगा वो केवल और केवल लीग इलेवन पे होगा। और लीग इलेवन पे है ना आपके लिए मोबाइल का गिव अवे भी है, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड कर लेना जिन्होंने नहीं किया है। और सबसे कम एंट्री फीस लेता है ये। और लीग इलेवन पे अगर आप मान लो नहीं खेल रहे हो तो ऐसे पे खेलना जहां सात और चार का कॉम्बिनेशन बनता हो, सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन, ध्यान रखना, ठीक है। टीम की बात करते हैं। सो गाइस देखिए राहुल और बटलर और बेयरस्टो, ये तीन प्लेयर हैं, तीनों बेस्ट हैं। मैं लूंगा उस प्लेयर को जिसकी टीम पहले बैटिंग करेगी। मान लो कि राहुल की टीम बैटिंग कर रही है तो राहुल को लूंगा, और बटलर की टीम बैटिंग कर रही है तो बटलर को लूंगा। बेयरस्टो को तो मैं तब लूंगा जब टीम में मैं चाहूंगा कि रिस्क लूं। अगर पिच रिपोर्ट में मान लो ऐसा आ जाता है कि स्विंग नहीं होगी बॉल पावर प्ले के अंदर, तो फिर मैं ले लूंगा, कंफर्म लूंगा। और हल्का सा भी ऐसा लिखा हुआ आ गया ना पिच रिपोर्ट में कि पेसर्स को स्टार्टिंग की ओर में हेल्प होगी विकेट लेने में, तो मैं इनको सीधा ड्रॉप कर दूंगा। अभी के लिए मैं जो ले रहा हूँ वो बटलर के साथ जा रहा हूँ। बाकी राहुल को भी लूंगा मैं और कंफर्म लूंगा, लेकिन बैटिंग आने दो टीम इंडिया की सबसे। उसके बाद हम आते हैं बैटिंग सेक्शन में। सो गाइस देखिए बैटिंग सेक्शन की अगर मैं बात करता हूँ तो बैटिंग सेक्शन में यहाँ पे है आपके विराट कोहली सबसे पहले प्लेयर। तो रोहित शर्मा को अगर आप चाहो तो आप बिल्कुल ले सकते हो, मैं आपको बिल्कुल मना नहीं करूंगा। बाद में ये ना हो कि यार आपने तो रोहित शर्मा को ड्रॉप कर दिया और रोहित शर्मा तो जो है बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दिखा गए। मैं ड्रॉप इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि देखिए इनका रिकॉर्ड अगेंस्ट जो इंग्लैंड है वो लास्ट के कुछ मैचेस से काफ़ी गंदा है, इसलिए, ठीक है। और फिर यार एक बड़ी इनिंग हर मैच में बंदा खेल रहा है, तो एक मैच ऐसा इनका भी आने वाला है जिसके अंदर इनका विकेट जल्दी जाएगा, तो वो वाला सीन है। आ, बाकी उसके अलावा मैंने रूट को पिक किया है, रूट बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, शुभमन गिल और बेन स्टोक्स, ये मेरे चार प्लेयर है और चारों के साथ जाऊंगा, चाहे टीम इंडिया बैटिंग करे चाहे टीम इंडिया बॉलिंग करे। एक बार के लिए रोहित शर्मा के साथ जरूर जा सकता हूं अगर टीम इंडिया की पहले बैटिंग आई तो, क्योंकि टीम इंडिया की बैटिंग फर्स्ट पे रोहित शर्मा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाता है। मलान को और रोहित शर्मा को मैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन लूंगा और बेयरस्टो को भी। उसके बाद जड्डू एक फिक्स प्लेयर है मेरे, जड्डू भाई बहुत तगड़ा प्लेयर है। और यहाँ पे मैं लिविंगस्टन को तब लूंगा जब पिच रिपोर्ट में जरा सा भी ऐसा हुआ ना कि सेकंड इनिंग में या फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा भी स्पिनर्स को हेल्प होने वाली है, तो मैं कंफर्म लूंगा। और देखिए लिविंगस्टन मैं बता देता हूँ, मैं तो सजेस्ट करूंगा आप लो इसको, क्योंकि इंडिया की टीम आपको पता है काफ़ी अच्छी है, तो विकेट तो इनके जाएंगे जाएंगे। लिविंगस्टन बटलर के साथ बैटिंग भी करेगा और बॉलिंग बैकअप भी देगा, तो फर्स्ट चॉइस तो यही है कि आप इसको लो, रिस्क टेक करो तो कंफर्म लो, और अगर आप सेफ खेल लो तो उस केस में ड्रॉप कर सकते हो। मैं ले रहा हूँ लिविंगस्टन को, आप चाहो तो ड्रॉप करो और आप चाहो तो लो, ये आपका खुद का कॉल होगा। अब आ जाइए बॉलिंग सेक्शन में। तो गाइस देखिए बुमराह एक मस्ट नीडेड प्लेयर, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। उसके बाद यहाँ से मोहम्मद शमी एक मस्ट नीडेड प्लेयर है, इनमें भी कोई डाउट नहीं है। अब बचते हैं दो प्लेयर, ठीक है। अब दो प्लेयर में क्या करना है आपको, अगर आप बॉलिंग के बेस पे टीम बना रहे हो ना तो आप सिराज और कुलदीप को ले सकते हो। इंडिया को अगर आप वन साइडेड विन करवा रहे हो तो ठीक है, तब आप ले सकते हो इन दोनों को। लेकिन मान लो इंडियन टीम पहले बैटिंग करती है तो उस केस में मार्क वुड और ये आदिल राशिद और मार्क वुड आपके लिए मस्ट नीडेड प्लेयर होंगे, मतलब कंफर्म लेने वाले प्लेयर।
तो यही है, इन दोनों को मैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन लूंगा। इंग्लैंड की पहली बॉलिंग पे वुड को तो मैं कंफर्म लूंगा, चाहे एक बार के लिए आदिल राशिद को फिर भी ड्रॉप कर दूं, लेकिन वुड को कंफर्म लूंगा, ठीक है। अभी के लिए मैं कुलदीप के साथ जा रहा हूँ, बाकी ओ ये सॉरी राशिद के साथ जा रहा हूँ। ये मेरी टीम स्मॉल लीग की इस मैच के लिए रहने वाली है। सिलेक्शन बेस की टीम इस मैच में काम नहीं करेगी और कंफर्म बोल रहा हूँ कि सिलेक्शन बेस वाले इस मैच में कंफर्म हारने वाले। बाकी आपकी मर्जी यार, आप अपने अकॉर्डिंग भी टीम बना सकते हो। ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है और इस मैच में अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करता हूँ तो मैं रूट को कैप्टन दे रहा हूँ, जो सबसे बेस्ट चॉइस है। वैसे बेस्ट चॉइस में तो यार मेरे वीसी विराट कोहली है, मतलब अब उल्टा कर सकते हो, मतलब कैप्टन कोहली और वीसी रूट को कर सकते हो, बट मैंने उल्टा कर रखा है, मतलब मैं तो सीधा कर रहा हूँ, आप उल्टा कर सकते हो। मैंने रूट को कैप्टनसी दी और वीसी कोहली को दिया है। अदर ऑप्शंस में शुभमन गिल है, रोहित शर्मा को ले रहे हो तो वो भी बेस्ट चॉइस है कैप्टनसी के लिए। राहुल अदर ऑप्शन है। अब होने को तो यार बहुत सारे हैं, किस किस का नाम ले। पर्सनली मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन ये दोनों हैं और अगर मैं चेंजेस करता हूँ मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन में, मैं टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, उसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लेना। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। देखिए हमारी जो वीडियो है ना वर्ल्ड कप की, हर दिन सुबह सात बजे आती है। तो अगर आप उस वीडियो पे पहला लाइक, दूसरा लाइक, तीसरा, चौथा, पांचवा लाइक कर, अगर आप कर सकते हो ना तो कर दिया करो, क्योंकि गिव अवे होता है। अब मैंने स्टार्टिंग में तो नहीं बोला, लेकिन अब आखिरी मोमेंट पे बोल रहा हूँ, जिसने पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा लाइक और कमेंट किया वो फ्री में हज़ार रुपये जीत गया, मतलब पांचों लोग मिलके, ठीक है। तो आप भी कर सकते हो यार, सुबह आराम से जल्दी उठा करो और लाइक कमेंट करो और फ्री में अमाउंट जीत लो। ये इससे बढ़िया मौका कहाँ मिलेगा, ठीक है। आने वाले वीडियोस में भी इसी तरीके के गिव अवेज आएंगे और गिव अवेज के लिए तो मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ। अगर आपके भी माइंड में कुछ अच्छा सा प्लान हो तो बताओ, लेकिन फेयर गिव अवे होना चाहिए यार। ऐसे ये मैं बोलता हूँ ना कि मोस्ट लाइक, तो फिर वो फ्रॉड करने लग जाते हैं, तो वो वाला सीधे प्रोडक्ट वाला गिव अवे कुछ एरियाज़ में जाता नहीं है और लाइनअप का भी थोड़ा बहुत दिक्कत होता है सिलेक्शन करने में, वो बहुत अलग लेवल की चीज़ें चल रही है। अगर आपके माइंड में कुछ हो भाई कि इस टाइप का गिव अवे करो, मुझे बताओ, मैं ज़रूर करूंगा। गिव अवे तो मैं कंफर्म करूंगा, मैं खुद भी प्लानिंग कर रहा हूं। बाकी हाँ ये है कि first like first comment, second like second comment, third fourth fifth, ये जो भी होंगे ना, इनको प्राइस रोज़ाना मिलने वाला है, तो सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लो। और ये मेरी टीम है, लीगल इलेवन पे मोबाइल का गिव अवे भी है, वो भी आप ज्वाइन कर लेना, लेकिन ज्वाइन तभी कर पाओगे जब डाउनलोड करोगे लीगल इलेवन को, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। Thank you दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।